दोस्तों, अगर आप गाँव देहात से होंगे तो खेती बाड़ी के बारे में आपको अच्छी तरह से मालूम ही होगा। दोस्तों, जैसे मैं मैं भी गाँव देहात से हूँ तो हमको भी मालूम है खेती बाड़ी के बारे में अच्छी तरह से। तो हमारे तरफ़ दोस्तों ये होता है, जैसे कोई सीज़न यानी कोई फ़सल का सीज़न आ गया तो फ़सल का सीज़न यानी फ़र्स्ट जो निकलता है उस समय थोड़ा ज़्यादा रेट होता है। उसके बाद वो सीज़न, वो फ़सल का जो सीज़न थोड़ा थोड़ा जाने लगता है तो फ़सल का जो रेट होता है धीरे धीरे गिरने लगता है। दोस्तों, अक्सर ऐसे सब्जियों के यानी सब्जियों में ऐसे देखे, देखने को मिलता है, जैसे जैसे कोई हरा सब्ज़ी हो गया, जैसे आलू, मटर, ये सब में, टमाटर, ये सब में हरा सब्ज़ी जो होता है, जो यानी खेतों से निकलने के बाद ज़्यादा दिनों तक आप अपने पास नहीं रख सकते हो, इस तरह का सब्जियों में ज़्यादातर ऐसा देखने को मिलता है। तो दोस्तों, जैसे मेरे गाँव में भी इस तरह से वो घटना घटित होता है तो मेरे गाँव में कुछ लोग हैं जो खेती बाड़ी करते हैं, कुछ किसान ऐसे हैं जो खेती बाड़ी करते हैं। तो जैसे आलू का सीज़न हो गया, आलू के सीज़न में जैसे आलू रोपाई करने के बाद जो कुड़ाई होता है तो जो फ़र्स्ट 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 होता है, फ़र्स्ट कुड़ाई उस समय थोड़ा रेट रहता है। बाद में आलू का जो रेट होता है दोस्तों, वो धीरे धीरे करके गिरते चला जाता है मार्केट में। तो कुछ किसान ऐसे हैं जो जैसे मार्केट में आलू का रेट गिरने लगा तो जो आलू है उसको यानी मार्केट में ले जाकर बिक्री नहीं करते हैं, वो घर में ही उसको यानी चिप्स बना के बिक्री करते हैं दोस्तों। जैसे बहुत सारे यानी चिप्स, यानी कुछ किसान हैं जो चिप्स बना के बिक्री करते हैं तो उसको यानी फ़ायदा ही फ़ायदा हो जाता है इसमें, क्योंकि उसको कम रेट में बाज़ार में बेचना नहीं होता है अपने आलू को, क्योंकि वो जो चिप्स है उसको बना के बेचते हैं तो उसको बहुत बड़ा बेनिफिट होता है उन किसानों को। आलू का चिप होता है दोस्तों, देखे ही होंगे मार्केट में या कहीं दुकान में, किनारा दुकान में, स्टोर में, जनरल स्टोर में आप देखे ही होंगे जो ऐसे ही रखा हुआ रहता है। वो किसान लोग चिप्स बनाने के लिए ज़्यादा उसको चिप बनाने के लिए मेहनत करना नहीं पड़ता है। कोई कोई मार्केट में जो चिप्स बनाने का जो डाई होता है वो आसानी से मिल जाता है और डाई मिलने के साथ वो जो पैक होता है, प्लास्टिक पैक, उसको उसको अभी आप आसानी से आप मार्केट से खरीद सकते हो, यानी ऑनलाइन भी खरीद सकते हो। जैसे पैक होता है प्लास्टिक पैक, वो जो प्लास्टिक पैक होता है उसको जो पैकिंग करने का जो मशीन, वो भी वो किसान लोग खरीद के रखे हुए हैं। जो पैकिंग मशीन होता है वो ज़्यादा रेट का नहीं खरीदा हुआ है, बस छोटा मोटा है तो उन्हीं से वो काम चलाते हैं। तो ये जो पैकिंग जो यानी चिप्स बनाते हैं आलू का, उसको यानी पैकिंग करके फिर बेचते हैं दुकान में या बड़ा बड़ा मॉल में ले जाके बिक्री करते हैं। हमारे गाँव में कुछ किसान ऐसे हैं जो चिप्स का जो business है दोस्तों वो सालों भर करते हैं। जो अपना जो आलू होता है वो दो मौसमी खेती करता है आलू का। तो पहला जो मौसम है वो जैसे फरवरी, मार्च इस समय लगाते हैं और दूसरा जो अगस्त, सितंबर में वो लोग बुआई करते हैं। तो उनके पास सालों भर यानी आलू होता है। जैसे स्टोर में कभी कभी ले जाके रखते हैं दोस्तों आलू को तो ये वो किसान लोगों के पास सालों भर आलू रहता है। कुछ किसान ऐसे भी हैं दोस्तों जो आजू बाजू अपने जो किसान होते हैं उनसे भी यानी कम रेट जब दाम गिर जाते हैं आलू का तो उनसे भी आलू बहुत मत, भारी मात्रा में ख़रीद लेते हैं और उसको यानी चिप्स बना के सारे को यानी बिक्री कर देते हैं। उन लोगों को सस्ते दामों में आलू मिलता है तो थोड़ा सस्ते दाम में चिप बिक्री करते हैं थोक के भाव में तो बिक्री हो जाता है आसानी से। तो इस तरह से मार्केट करते हैं दोस्तों हमारे गाँव के कुछ किसान लोग चिप्स का बिज़नेस करते हैं। दोस्तों, अगर इसमें किसान लोग बिना चिप्स बना के आलू को अगर सेल करते, अगर मार्केट में बिक्री करते तो उन लोगों को आलू का जो बुआई होता है, उनका जो बुआई का जो रेट है, वो भी वापस नहीं मिलता है। तो इस वजह से लॉस में चला जाते हैं। तो इसी को मद्देनज़र रखते हुए वो लोग चिप्स बना के बिक्री करते हैं तो उन लोगों को ज़्यादा बेनिफिट होता है।